हेलो एवरीवन, लो आ गई है मेथी की ज़बरदस्त सर्दियों वाली रेसिपी। तो मैंने दो कटोरी आटा ले लिया है, गेहूँ का आटा है ये, और आधा कटोरी इसमें ले लिया है मैंने बेसन ऐड कर लिया है। और बेसन और आटे को मिक्स करके बहुत ही खस्ता रेसिपी बनने वाली है और खूब सारी ले लिया मैंने मेथी, जो कि हम इसमें ऐड कर देंगे। और ये बहुत सारी मेथी है, मैंने कम से कम इसको काट के वॉश कर लिया है अच्छे से और फिर मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया है। तो इसमें डाल दिया मैंने हरा धनिया और इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट बना लिया, डाल दिया है इसमें, ऐड कर दिया है। तो इसको अभी हम इस कुछ मसाले ऐड करेंगे जो कि इस रेसिपी को बहुत अच्छा बनाने वाली है। तो इसमें नमक ऐड कर दिया है एक चम्मच। तो अभी इसके लिए हमने एक नमक अच्छे से इसमें डाल देंगे ताकि नमक का स्वाद हमें अच्छा लगता है। आप स्वाद के अनुसार नमक डाल सकते हैं। और हल्दी पाउडर डाल दिया आधी चम्मच। सर्दी का मौसम है तो हल्दी भी बहुत अच्छी लगती है इसमें और खांसी सर्दी जुकाम से बचाती है। तो धनिया पाउडर ऐड कर देंगे हम इसमें। से हमने हरा धनिया डाल ही दिया है तो, लेकिन आप इसको सूखे धनिया को ऐड भी कर सकते हो, लेकिन मैंने डाल दिया है। और तिल तिल तो बहुत ही ज़बरदस्त इसमें रेसिपी में अच्छे लगते हैं, तो तिल आप ज़रूर डालें और इसका स्वाद ज़बरदस्त लगता है तिल का इसमें। और इसमें डाल दी मैंने हींग। हींग तो आपको पता ही है बॉडी के लिए पाचन शक्ति की बहुत अच्छी रहती है, तो हींग ज़रूर डालें इसमें। और लाल मिर्च, ये बहुत तीखी लाल मिर्च नहीं है क्योंकि मैंने दो हरी मिर्च पहले ही ऐड कर दी है इसमें अदरक के साथ और लहसुन के साथ कूट के। मैंने डाला है जैगरी पाउडर, गुड़ का पाउडर है, आप इसमें चीनी भी ऐड कर सकते हैं, शक्कर। तो इसे खट्टा मीठा टेस्ट देंगे हम। और इसमें डाल देंगे हम नींबू। और ये शक्कर और नींबू का फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा लगता है। अगर आपको इसमें मीठा नहीं डालना तो आप स्किप भी कर सकते हो, खाली नींबू इसमें ऐड कर सकते हो। लेकिन मैंने इसमें जैगरी पाउडर भी डाला है क्यों ये खट्टा मीठा इसका टेस्ट आएगा। और इसको मैं अभी मिक्स कर लूँगी और इसमें दही डाल दूँगी। दही से इतने बढ़िया खस्ता बनेंगे या आप इसको सफ़र में या पिकनिक में कहीं जा रहे हो तो आप आराम से लेके जा सकते हो, ये दो दिन में भी ख़राब नहीं हो सकते हैं। और ये बहुत अच्छा टेस्ट इनका आता है। और एक चम्मच डाल दिया मैंने घी, आप इसमें ऑयल भी डाल सकते हैं, आपका जो भी कुकिंग ऑयल है। तो मैंने इसमें घी डाल दिया है और घी से मैं ये पराठे बनाने वाली हूँ क्योंकि ये बच्चों के लिए और बड़े कोई भी इसको लंच डिनर ब्रेकफास्ट में खा सकते हैं। इसका मैंने एक बहुत अच्छा डो बना लिया है, स्मूथ डो, और ऊपर से लगा दिया है मैंने घी। और घी से ही बहुत अच्छे खस्ता बनने वाले हैं। तो ये धनिया ले लिया है मैंने, हरी चटनी बनाऊंगी इसके लिए, धनिया और ये टमाटर चॉप कर लिया है और हरी मिर्च और अदरक। तो मैं इन तीनों को इसमें ऐड कर दूंगी मिक्सी जार में। और इसमें सारे मसाले हम ऐड करेंगे और एक चटनी बनाएंगे जो इस रेसिपी को बहुत, इसके साथ खाने के लिए बहुत अच्छी लगेगी। तो पुदीना डाल दिया है, हरा धनिया और पुदीने की चटनी बनने वाली है। और इसमें नमक डाल दिया है मैंने। और इसमें डालूंगी मैं अब नमक स्वादानुसार आप डालें इसमें। और अब डाल दूँगी इसमें एक चम्मच जीरा। तो जीरा का भी इसमें ये एक है, आपको पता है चटनी कितनी हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती है। ऊपर से डाल दिया मैंने इसमें नींबू और हींग। अब इसमें ऐड कर दिया है हींग, जो हमारी चटनी का स्वाद को दुगना कर देगी। अब मैं इसको अच्छे से इसको पीस लूँगी और ये हमारी चटनी बन जाएगी। तो मैंने इसके पराठे बेल लिए हैं, आप इसकी पूड़ी भी बना सकते हैं, तो बहुत टेस्टी बनती है इसकी पूड़ी भी। बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं और ऑफिस के लंच बॉक्स में दे सकते हैं। पराठे भी बहुत अच्छे लगते हैं, तो मैंने इसके बना लिए पराठे और मैं इसके घी से बनाने वाली हूँ पराठे, आप ऑयल से भी बना सकते हो। घी से इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है और इस खस्ता एकदम, एक बार इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करें, बहुत टेस्टी इसके पराठे बनते हैं। और मैं इसको दही के साथ हम इसमें इसको सर्व कर रही हूँ। हरी चटनी और हरे धनिया और पुदीने की चटनी है और साथ में आम का अचार है, घर का अचार है। और मैंने दही में जीरा पाउडर ऐड कर दिया और गुड़, खाने के साथ गुड़ ज़रूर खाएं। और ये मैंने ले लिए हैं तीन चार पराठे। अगर आप खाने बैठोगे तो आपको तीन चार खाने के बाद भी पता नहीं चलेगा कि मैंने तीन चार खा लिए हैं। और ये बिल्कुल भी हैवी नहीं पड़ते हैं, क्योंकि इसमें खूब सारी मसाले हैं जो हमारी सेहत के लिए बहुत ही पौष्टिक हैं, वो सारे ऐड किए हैं। अजवाइन वगैरह भी डाला है और मैंने मेथी खूब सारा लिया है, तिल है। बहुत अच्छी रेसिपी है। Thank you for watching. ये ज़बरदस्त रेसिपी बन गई है।